दोस्तों, अगर आप excel डेटाबेस के ऊपर काम करते हैं तो आपका इन एरर से जरूर सामना हुआ होगा। ये सारे एरर जो हैं आपके किसी भी फॉर्मूला या फंक्शन या कोई भी डेटाबेस में कैलकुलेशन लगाते हैं तो आपके सारे कैलकुलेशन को बिगाड़ के रख देते हैं। लेकिन आपने कभी सोचा है कि ये एरर क्यों आते हैं? अगर इसके बारे में जानना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में मैंने आपको लिंक दिया हुआ है how many types of error in Excel. लेकिन आज हम एक और error handler function के बारे में बात करने जा रहे हैं और ये फंक्शन हमारे excel के लॉजिकल ग्रुप फंक्शंस के अंतर्गत आते हैं और इन फंक्शन का नाम है IFERROR. साथ ही excel ने एक और error handler function इंट्रोड्यूस किया है excel 2013 और उसके ऊपर वाले वर्जन में, और उस फंक्शन का नाम है IFNA. तो आज हम इन्हीं दोनों फंक्शन के ऊपर बात करेंगे और डेटाबेस के ऊपर अप्लाई करेंगे और कहां पे कौन सा एरर कैसे, अ, रिमूव किया जाएगा, इन सब के बारे में पूरे डिटेल्स में बात करेंगे। तो आइए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और सीख लेते हैं IFERROR और IFNA function के बारे में। Let's start. मैंने यहाँ कुछ एरर लिखा हुआ है और साथ में कुछ टेक्स्ट और नंबर भी हैं। आपको याद होगा मैंने excel इंफॉर्मेशन कैटेगरी फंक्शन में बताया था iserror function के बारे में। अगर उसका यूज करें तो हम इस फंक्शन के द्वारा ये पता करना चाहते हैं कि क्या ये एरर है। तो ये हो गया इंफॉर्मेशन, जिसका रिजल्ट ट्रू या फॉल्स में आएगा। अब इंफॉर्मेशन ट्रू है तो हमें उस पर एक्शन लेने की जरूरत है, तो या IFERROR function actionable function हो जाएगा और क्या एक्शन लेना है वो आपको डिसाइड करना है। तो यहां लिखेंगे इक्वल टू IFERROR और सबसे पहला आर्गुमेंट है वैल्यू। यहां आपको वो वैल्यू या सेल रेफरेंस इनपुट करना है जिसमें एरर है या एरर आने की संभावना है। अगर इस फंक्शन को अलग-अलग देखें तो पहले इफ और दूसरा है एरर, यानी इसमें इनपुट किया गया वैल्यू एरर हुआ तो इसके दूसरे आर्गुमेंट वैल्यू IFERROR में क्या आना चाहिए। तो जनरली यहाँ पे जीरो या ब्लैंक इनपुट करते हैं, लेकिन आप यहाँ कुछ भी इनपुट कर सकते हैं। इसे आप कस्टमाइज कर सकते हैं अपने हिसाब से, जैसे कोई फंक्शन या फॉर्मूला, ताकि एरर आने पर नेक्स्ट फंक्शन एग्जीक्यूट हो जाए। फिलहाल मैं यहाँ पे देता हूं जीरो और ओके, और इसे नीचे तक ड्रैग करें तो जहां जहां एरर है वहां पे जीरो आ गया है और जहां एरर नहीं है उसमें इसी सेल के वैल्यू को ये शो कर रहा है। लेकिन इस सेल में एरर आ गया, जबकि ये भी एक एरर ही लग रहा है देखने से। और जब इस फंक्शन को एरर मिले तो एरर शो होना चाहिए था हमारे इस फंक्शन के रूल के हिसाब से, तो इसे भी समझना जरूरी है। तो सबसे पहले IFERROR को लगा कि ये एरर नहीं है और देखने से भी ये नंबर नहीं लग रहा है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे इक्वल टू istext और ये सेल सेलेक्ट कर लेंगे। तो इसने बोला ट्रू, यानी कि ये तो टेक्स्ट है और IFERROR तो सिर्फ और सिर्फ एरर के ऊपर ही एक्शन लेगा। तो इस तरह हमने आइडेंटिफाई कर लिया कि यहाँ जो ये एरर है वो एक्चुअली में एरर नहीं है, कुछ और है। तो इस तरह आप अपने कैलकुलेशन या फॉर्मूले में आने वाले एरर के ऊपर कस्टमाइज एक्शन शो करा सकते हैं जो आप चाहते हैं। आइए एक डेटाबेस के ऊपर इस फंक्शन को लगाकर देखते हैं। जैसे यहां मेरे पास एक डेटा है जहां इन लोगों ने एक महीने में इतने किलोमीटर का ट्रेवल किया है और क्लेम अमाउंट है ये वाला। अब ये देखना है कि पर किलोमीटर क्लेम अमाउंट क्या आएगा। तो यहां हम एक फॉर्मूला लगाएंगे इक्वल टू ये क्लेम अमाउंट वाला वैल्यू डिवाइडेड बाई ये किलोमीटर वाला वैल्यू, और इसे हम IFERROR function के अंदर ले लेंगे जिसमें वैल्यू में ये फॉर्मूला आ जाएगा और एरर वैल्यू मिलने पर एरर लिखा हुआ आ जाए। और इसे नीचे तक ड्रैग करें तो आपको यहां दिखेगा एरर लिखा हुआ आ गया है। अब अगर मान लीजिए आपने कोई फॉर्मूला लगाया जिसमें हर टाइप का एरर आ गया हो और उसमें से सिर्फ हैश N/A वाले ऐसे एरर को आइडेंटिफाई करना हो और उसी पे आप सिर्फ एक्शन लेना चाहते हैं, तो वहां पे ये IFERROR function काम नहीं आएगा, क्योंकि इसे जो भी एरर मिलेगा सबको वो आपने जो डिसाइड किया है, जो आपने टेक्स्ट लिखा है वैल्यू IFERROR में, उसे में कन्वर्ट कर देगा। तो उसके लिए भी एक फंक्शन माइक्रोसॉफ्ट ने excel 2013 में इंट्रोड्यूस किया है और ये फंक्शन है IFNA। इसका भी एक फंक्शन isna, जिसके बारे में मैंने आपको इंफॉर्मेशन कैटेगरी फंक्शन के अंदर बताया था। इसे अगर कहीं हैश N/A एरर मिलता है तो ट्रू दिखा देता है, और यहाँ IFNA को ये एरर मिलता है तो उस पर क्या एक्शन लेना है तो वो आप डिसाइड कर सकते हैं। यह फंक्शन भी same to same IFERROR की तरह ही काम करता है, बस अंतर इतना सा है कि IFERROR किसी भी एरर के ऊपर लागू होता है, जबकि ifna function सिर्फ और सिर्फ हैश N/A वाले एरर पे लागू होता है। अब यह हैश N/A वाले एरर सबसे ज्यादा कहाँ आएंगे, तो जब आप लुकअप फंक्शन का यूज करते हैं तो वहां पे इस टाइप के एरर सबसे ज्यादा देखने को मिलेंगे। जैसे मैं यहाँ पे लगाता हूँ vlookup इनकी एम्प्लॉय नेम लाने के लिए इस एम्प्लॉय कोड के हिसाब से, तो यहाँ पर आपको कुछ एरर भी दिख रहे हैं इस डेटाबेस में जहां से हमें डेटा को फेच करना है, लेकिन इसमें हैश N/A एरर नहीं है। देखिए ये कैसे आता है। मैंने यहाँ लिखा इक्वल टू vlookup, ये सेल हमारा हो जाएगा लुकअप वैल्यू, ये एम्प्लॉय आईडी वाला, कॉमा टेबल एरे में मैं ये पूरा का पूरा टेबल सेलेक्ट कर लूंगा, ये पूरा range, comma column index number, number 2 employee name लाने के लिए, कॉमा यहाँ हमें चाहिए एग्जैक्ट मैच, तो यहाँ पे हम दे देंगे 0 या फॉल्स। और अब इसे नीचे तक ड्रैग करें तो यहाँ पे आपको हैश N/A एरर भी मिल गया।
क्योंकि ये एम्प्लॉय कोड इस डेटा में नहीं था। तो हम इस vlookup के पहले क्या करेंगे, IFERROR लगा देंगे। और जब IFERROR को इस फंक्शन द्वारा लाए गए रिजल्ट में एरर मिलेगा तो वहां पे ये ब्लैंक शो करा दे और इसे नीचे तक ड्रैग करें तो आपको सिर्फ और सिर्फ ब्लैंक वहां मिलेगा जहां पे एरर आया है। अगर यहाँ IFERROR की जगह IFNA कर दें तो सिर्फ हैश एन ए वाले एरर को ब्लैंक में शो करेगा, बाकी एरर जैसे के तैसे यहाँ पे आपको डिस्प्ले होते रहेंगे। आप चाहें तो इन दोनों फंक्शन IFNA और IFERROR को एक साथ यूज कर सकते हैं। जैसे वैल्यू नहीं मिला तो वहां पे मैं चाहता हूं कि वैल्यू नॉट फाउंड आ जाए और बाकी एरर के लिए अदर एरर यहाँ पे कस्टमाइज टेक्स्ट में लिखा हुआ आ जाए। तो सबसे पहले हम यहाँ पे IFNA error में यहाँ ब्लैंक की जगह लिख देंगे वैल्यू नॉट फाउंड, और इसके बाद भी एरर जो आएंगे तो उसके लिए हम इन सारे फंक्शन को IFERROR के अंदर ले लेंगे और यहाँ वैल्यू IFERROR में लिख देंगे अदर्स एरर, और अब आपको यहाँ दोनों टेक्स्ट एरर की जगह मिल जाएंगे। तो इस तरह यह दोनों फंक्शन किसी भी फंक्शन के कैलकुलेशन या रिजल्ट में आने वाले एरर को आपके द्वारा दिए गए कस्टमाइज्ड वैल्यू या टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देता है, जो भी आप इस फंक्शन के वैल्यू IFERROR में इनपुट करते हैं।
आई होप आप इन दोनों error handler function को अच्छे से समझ गए होंगे। अगर आपके कोई भी सवाल या सुझाव हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आप चाहें तो इस प्रैक्टिस फाइल को नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड भी कर सकते हैं और साथ में प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। यहाँ आपको इस फाइल में अलग-अलग लॉजिकल फंक्शंस के सीट्स मिलेंगे, वहां पे इनके बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। तो इन फंक्शंस को प्रैक्टिस करिए, अपने यूज में लाइए और इसे और अच्छे से एक्सप्लोर करने की कोशिश करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।